ये रामकथा है, यह भोग की नहीं त्याग की कथा है। एक रात की बात है, माता कौशल्या जी को सोते समय अपने महल की छत पर किसी के चलने की आहट सुनाई दी। नींद खुल गई। पूछा कौन है? मालूम पड़ा श्रुतकीर्ति शत्रुघ्न की पत्नी है। माता कौशल्या जी ने उन्हें नीचे बुलाया। श्रुतकीर्ति आई, चरणों में प्रणाम कर खड़ी रह गई। माता कौशल्या जी ने पूछा, इतनी रात को अकेली छत पर क्या कर रही हो? बेटी, क्या नींद नहीं आ रही? शत्रुघ्न कहाँ हैं? श्रुतकीर्ति की आंखें भर आईं। बोली, माँ उन्हें तो देखे हुए तेरह बरस हो गए। कौशल्या जी का हृदय कांप कर छटपटा गया। तुरंत आवाज लगाई। सेवक दौड़े आए। आधी रात ही पालकी तैयार हुई। आज शत्रुघ्न जी की खोज होगी। अयोध्या जी के जिस दरवाजे के बाहर भरत जी नंदीग्राम में तपस्वी होकर रहते हैं, उसी दरवाजे के भीतर एक पत्थर की शिला है। उसी शिला पर अपनी बाँह का तकिया बनाकर शत्रुघ्न लेटे मिले। माँ सिरहाने बैठ गई। बालों में हाथ फिराया तो शत्रुघ्न जी ने आंखें खोली। माँ उठे, चरणों में गिरे, माँ आपने क्यों कष्ट किया, मुझे बुलवा लिया होता। माँ ने कहा, शत्रुघ्न यहाँ क्यों? शत्रुघ्न जी की रुलाई फूट पड़ी। बोले, माँ भैया राम जी पिताजी की आज्ञा से वन चले गए। भैया लक्ष्मण जी उनके पीछे चले गए। भैया भरत जी भी नंदीग्राम में हैं। क्या ये महल, ये रथ, ये राजसी वस्त्र विधाता ने मेरे ही लिए बनाए हैं? माता कौशल्या जी निरुत्तर रह गईं। ये रामकथा है, यह भोग की नहीं त्याग की कथा है। यहाँ त्याग की ही प्रतियोगिता चल रही है और सभी प्रथम हैं, कोई पीछे नहीं रहा। चारों भाइयों का प्रेम और त्याग एक दूसरे के प्रति अद्भुत, अभिनव और अलौकिक है। जय श्री राम। दोस्तों, यह राम कथा आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना। धन्यवाद।